ouat ug 2024 में स्पेसिफिकली Response sheet में इस बार ग्रेस मार्क कितना देखने को मिलेगा? अगर देखने को मिलेगा 4 जून को मिलेगा या फिर 6 जून को जो एग्जाम हुआ था उसी डेट को मिलेगा। क्या Response sheet में इस बार कुछ गलत हुआ है या फिर नहीं? ouat ug 2024 को लेकर अगर आप एक भी परसेंट सीरियस हो और आप चाहते हो मुझे इस बार ouat ug में वेटरनरी से लेकर होम साइंस किसी भी डिपार्टमेंट में मुझे सिलेक्शन लेना है, इस वीडियो को एक भी पॉइंट स्किप मत करना, क्योंकि इस वीडियो में आपको डेफिनेटली पता चल जाएगा Response sheet के बेसिस पर आपका सिलेक्शन होगा या फिर नहीं। इसलिए ये वीडियो थोड़ा बहुत लेंदी हो सकता है, लेकिन जो भी मैं पॉइंट्स बताऊंगा Response sheet के बारे में सब कुछ A to Z crystal clear हो ही जाएगा इस एक वीडियो में। इसलिए ध्यान से एंड तक देखना, क्योंकि आप सभी को पता है half knowledge is more dangerous. Hello friends, मेरा नाम है गौतम और आप सभी को स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में, जहां पर होता है सिर्फ और सिर्फ टू द पॉइंट बातें और कुछ बकवास बात नहीं। तो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे ouat ug 2024 में स्पेसिफिकली Response sheet के रिलेटेड जितने भी डाउट्स है ए टू जेड, वो मैं सब कुछ डिटेल में क्लियर करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा, काइंडली एक बार मुझे नीचे कमेंट करना Response sheet के बेसिस पर आपका अभी के लिए कितना स्कोर आया है, ताकि मैं आपको रिप्लाई दूंगा पर्सनली कि आपका सिलेक्शन होगा या फिर नहीं। और हाँ, वीडियो को एक भी सेकंड स्किप मत करना, एंड तक ही देखना ताकि आपका डाउट्स क्रिस्टल क्लियर हो सके। वीडियो को एंड तक ही देखना। फर्स्ट पॉइंट आता है कि सर इस बार ouat ug 2024 का जो भी Response sheet रिलीज हुआ है कल ही, उसमें क्या ग्रेस मार्क मिल सकता है? अगर मिल सकता है तो कौन-कौन से स्टूडेंट्स को मिलेगा, यानी कि जो 4 जून को एग्जाम हुआ था क्या उसी डेट को मिलेगा या फिर 6 जून को जो एग्जाम हुआ है उसी डेट को मिलेगा, और अगर मिलेगा तो कितने मार्क आपको ग्रेस मार्क देखने को मिलेगा। क्योंकि आप सभी को पता होगा ouat ug में सिर्फ एक मार्क पॉइंट फाइव मार्क पे भी लाखों बच्चे कम्पीट करते हैं। ओके, तो इस वीडियो में डिस्कस करूंगा ग्रेस मार्क कैसे मिलेगा, कितना मिलेगा और किन किन को मिलेगा। देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल ouat ug में आपको ये बात डेफिनेटली पता होगा हर साल बहुत ही टफ कंपटीशन रहता है, ये बात आपको डेफिनेटली पता होगा। लेकिन ये भी पता होगा अगर आप ड्रॉपर हो या फिर फ्रेशर हो कि ouat ug के Response sheet में हर साल थोड़ा बहुत मिस्टेक्स रहता है, यानी कि कुछ क्वेश्चन सही होता है, कुछ क्वेश्चन गलत होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल इस बार मैंने जितना ऑब्जर्व किया है और जितना भी स्टूडेंट्स अभी Response sheet आने के बाद मुझे कॉल किए हैं उनके बेसिस पर मैंने ये कंक्लूजन पाया है कि इस बार ग्रेस मार्क डेफिनेटली मिलेगा, लेकिन किसको मिलेगा, कितना मिलेगा, सब कुछ बताऊंगा, ध्यान से सुनो। आपको ये बात डेफिनेटली पता होगा कि ouat ug का exam 4 जून और 6 जून को कंडक्ट हुआ था। आप एग्री करते हो? काइंडली इस वीडियो को एक बार लाइक करना, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में बहुत एनालिसिस, बहुत स्टूडेंट के साथ बात करने के बाद, प्रॉपर एनालिसिस करने के बाद ही मैं ये बना रहा हूँ, इसलिए ध्यान से देखना। देखो, 4 जून और 6 जून को exam हुआ था। 4 जून का जो पेपर हुआ था ना, उसमें फिजिक्स का पेपर इतना भी टफ नहीं था, इजी लेवल था, इजी टू मॉडरेट। लेकिन 6 जून को जो exam हुआ था उसका question level moderate to tough level का क्वेश्चन था। मैं फिर से बता रहा हूँ, 4 जून का जो क्वेश्चन पेपर था वो इजी टू मॉडरेट, लेकिन 6 जून को जो था वो moderate to tough level. Okay, ये रहा फर्स्ट पॉइंट। अभी आपका दिमाग में डाउट होगा कि सर तो ग्रेस मार्क किन किन स्टूडेंट को मिलेगा। ध्यान से सुनो, इस बार जो 4 जून को exam हुआ था ना, उसमें 7 क्वेश्चन, फिर से बता रहा हूँ, 7 क्वेश्चन आपको ग्रेस मार्क देखने को मिलेगा। मैं जो बता रहा हूँ बेस्ड ऑन बहुत एनालिसिस करने के बाद, बहुत सारे स्टूडेंट को बात करने के बाद, 4 जून को आपकी 7 क्वेश्चन गलत हुआ है। ouat मतलब जो भी रेस्पॉन्सिव में आंसर दिया है उसने मतलब गलत आंसर दिया है, तो 7 मार्क आपको इस बार ग्रेस देखने को मिल सकता है। फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट, 6 जून को आपको सेम टू सेम छः six to seven question grace mark देखने को मिल सकता है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस ouat जो भी Response sheet रिलीज किया है वो गलत किया है, यानी कि उन्होंने मिस्टेक्स किया है। लेकिन गूगल और बुक्स के बेसिस पर मैं ये बता रहा हूँ कि ग्रेस मार्क आप को देखने को मिलेगा, लेकिन सभी स्टूडेंट्स को देखने को नहीं मिलेगा। बहुत सारे स्टूडेंट को यही लगता है कि अगर क्वेश्चन गलत हुआ है तो सभी स्टूडेंट को शायद क्वेश्चन ग्रेस मार्क देखने को मिल सकता है। लेकिन मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, ग्रेस मार्क सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट को देखने को मिलेगा जो जो स्टूडेंट्स ऑप्शन करेक्ट चूज किए हैं। आप समझा रहा हूँ, ध्यान से सुनो। देखो, ए बी सी डी, ये रहा ouat एक क्वेश्चन पेपर है। ओके, ouat ouat ने क्या किया है कि ऑप्शन सी का उस उन्होंने करेक्ट आंसर दिया है। ओके, इसी तरह का 7 क्वेश्चन है, लेकिन एक स्टूडेंट्स उन्होंने चूज किया है ऑप्शन ए, गलत है, लेकिन उसने ऑप्शन ए चूज किया है। लेकिन बुक और गूगल के बेसिस पर, यानी कि ऑथेंटिक एनालिसिस करने के बाद पता चला कि ऑप्शन सी रॉन्ग है, लेकिन ouat, ouat ने दिया है राइट फर्स्ट ऑफ ऑल। लेकिन जो गूगल और बुक में बेसिस पर मैंने जो एनालिसिस किया है उसके बेसिस पर ऑप्शन ए ही पूरी तरह से करेक्ट है। मैं फिर से बता रहा हूँ, ऑप्शन ए ही पूरी तरह से करेक्ट है, लेकिन ऑप्शन सी ouat ने प्रोवाइड किया है तो गलत है।
अगर किसी भी स्टूडेंट्स, अगर कोई भी सीरियस स्टूडेंट्स है, उन्होंने Response sheet आने के बाद ऑब्जेक्शन रेज करने के लिए एक वो फॉर्म देगा, ouat ug जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अगर वहाँ से आप ऑब्जेक्शन रेज करोगे, अगर आप नोटिस करोगे कि ऑप्शन ए ही करेक्ट है और आपका हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस है कि ऑप्शन ए ही करेक्ट है, तब आपको ग्रेस मार्क देखने को मिलेगा। जो भी स्टूडेंट ऑप्शन ए ही चूज किया है, यह आपको मायने नहीं रखता है कि किसने ऑब्जेक्शन रेज किया है, लेकिन सभी को जो भी स्टूडेंट ऑप्शन ए चूज किया है उन्हें ग्रेस मार्क देखने को मिलेगा। मुझे आशा है कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है। ओके, सेकंड पॉइंट है कि सर how much, मैं फिर से बता दिया, चार जून को सात मार्क ग्रेस मार्क देखने को मिलेगा। अगर सात क्वेश्चन आपने सही किया है, सही ऑप्शन चूज किया है, आपको सात मार्क देखने को मिलेगा। अगर कोई स्टूडेंट तीन या चार क्वेश्चन सही किया है और ऑब्जेक्शन रेज करने के बाद उसका फॉलो किया है वो, यानी कि करेक्शन है, तब उसे हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन देखने को मिलेगा, मतलब हंड्रेड परसेंट ग्रेस मार्क देखने को मिलेगा। ओके, अगर इसके बाद भी आपके मन में एक भी परसेंट डाउट हो तो ये नंबर लिख लो, nine double three seven eight five zero three nine four. इसी नंबर पे ट्वेंटी रुपीज़ पेमेंट करने के बाद मुझे कॉल करके अपना डाउट पूछ सकते हो। मैं ट्वेंटी रुपीज़ इसीलिए आपको बोल रहा हूँ कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका कोई काम धंधा नहीं है, वो फालतू के ही मुझे कॉल करते हैं। जिसको भी ज़रूरी है वो ट्वेंटी रुपीज़ पेमेंट करेगा इसी नंबर पे, फ़ोन पे या फिर गूगल पे, उसके बाद मुझे कॉल करके डाउट पूछ सकता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है कि सर Response sheet क्या कैंसिल हो सकता है? बहुत सारा स्टूडेंट का यही डाउट था कि सर आंसर शीट तो गलत है, यानी कि Response sheet में जो भी आंसर दिया है वो गलत है, क्या उसके बेसिस पर ouat ug का exam कैंसिल हो सकता है? मैं फिर से बता रहा हूँ, ouat ug का जो Response sheet के बेसिस पर भले ही आपको ग्रेस मार्क देखने को मिलेगा, लेकिन exam कैंसिल होने की चांसेस नहीं है, यानी कि जीरो परसेंट चांसेस, मतलब न्यू रिवाइज Response sheet आ सकता है या फिर ग्रेस मार्क देखने को देखने को मिल सकता है, लेकिन ouat ug का Response sheet कैंसिल नहीं होगा। ओके, अब आता है थर्ड पॉइंट, नॉर्मलाइजेशन इफेक्ट, वो क्या है और किसे मिलेगा। मैं फिर से बता रहा हूँ, जिस चार जून को और छः जून को exam हुआ है, जिस डेट को टफ लेवल का क्वेश्चन है, यानी कि छः जून को टफ लेवल का क्वेश्चन था पीसीबी या फिर पीसीएम का, तो वहाँ पर नॉर्मलाइजेशन इफेक्ट बहुत अच्छा काम करेगा, यानी कि आपको मैक्सिमम ग्रेस मार्क देखने को मिलेगा। लेकिन अगर चार जून का इजी क्वेश्चन है, वहाँ पे मार्क तो डिक्रीज नहीं होगा, लेकिन जितना मार्क है उतना ही रहेगा, इतना ज़्यादा अगर मार्क भी बढ़ेगा इतना नॉर्मलाइजेशन देखने को मिलेगा। लेकिन क्रिस्टल क्लियर मैं आपको बता रहा हूँ, नॉर्मलाइजेशन से और ग्रेस मार्क से कोई लेन देन नहीं है। ग्रेस मार्क अलग है, जितना क्वेश्चन गलत है, अगर किसने सही आंसर दिया है तो उसे कंप्लीट फुल मार्क मिलेगा। लेकिन नॉर्मलाइजेशन कुछ अलग है, वहाँ पर आपको चार या छः जून को जो भी क्वेश्चन टफ आया था, यानी कि जिस डेट को क्वेश्चन पेपर टफ आया था, वहाँ पर नॉर्मलाइजेशन मैक्सिमम देखने को मिलेगा। अगर छः जून को आया है तो छः जून को आपको डेफिनेटली मैक्सिमम मार्क मिलेगा और उसी डेट को सिलेक्शन पाने का जो भी स्टूडेंट्स एग्जाम दिया है चांसेस बहुत ज़्यादा है। ओके, अगर नॉर्मलाइजेशन के बारे में कुछ भी डाउट्स हो तो इस नंबर पे पेमेंट करके मुझे कॉल भी करके डाउट क्लियर कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है, इस बार 2024 के Response sheet आने के बाद कट ऑफ क्या रहेगा और सेफ स्कोर क्या रहेगा। मैं फर्स्ट ऑफ ऑल आपको डाउट क्लियर करना चाहूँगा, इस बार कट ऑफ और सेफ स्कोर अभी कोई भी बता नहीं सकता, लेकिन मैं इस बार 2024 के लिए कितना जाएगा, जितना भी एनालिसिस किया है, एक स्पेशल वीडियो लाऊंगा, वहाँ पे बता सकता हूँ। और हाँ, पर्सनली अगर आपको जाना है कि मुझे सिलेक्शन हुआ होगा या फिर नहीं, मेरा ouat में इतना स्कोर आया है, मेरा नीट में इतना स्कोर आया है, सॉरी टेंथ में इतना स्कोर आया है, ट्वेल्थ में इतना आया है, तो इस नंबर पे कॉल करके मुझे अपना डाटा दे सकते हो, उसके बेसिस पर पे मैं बताऊंगा इस बार आपका होगा या फिर नहीं। ओके, लास्ट पॉइंट है, should I quit ouat ug exam. बहुत सारे स्टूडेंट को लगता है कि सर ये तो मेरा ड्रॉपर था या फिर मैंने बहुत हार्डवर्क किया था, क्या मुझे क्विट करना चाहिए यानी कि छोड़ देना चाहिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये डाउट क्लियर करना चाहूँगा, ouat exam NEET exam से पूरी तरह से डिफर है। ouat एक ऐसा एग्जाम है जहाँ पर 50% डिपेंड करता है आपका लक, 50% आपका ouat ug का एग्जाम। देखो, अगर किसी स्टूडेंट का 4 जून को एग्जाम है, उसका क्वेश्चन पेपर इजी था, उस, उन्होंने अच्छा स्कोर किया है, लेकिन 6 जून को किस स्टूडेंट का एग्जाम अच्छा नहीं हुआ है क्योंकि टॉप लेवल का क्वेश्चन था। मैं फिर से बता, बता रहा हूँ, ये सीबीटी मोड एग्जाम है, वहाँ पर नॉर्मलाइजेशन इफेक्ट देखने को मिलेगा। भले 4 जून का एग्जाम पेपर जिसने भी दिया है उसका सिलेक्शन ना हो, लेकिन 6 जून को मार्क डेफिनेटली अप होगा, उसका सिलेक्शन होने का मैक्सिमम चांसेस है। ओके, तो इसलिए अभी जब तक रैंक कार्ड ना आए, जब तक first second round third round third round और स्पॉट राउंड ख़त्म ना हो, आप काइंडली ouat ug के बारे में इतना डीमोटिवेट ना हो, आप ये उम्मीद रखो आपका सिलेक्शन हो सकता है। ओके, तो फिर से बता रहा हूँ, आपको क्विट करने की ज़रूरत नहीं है। ouat ug के बारे में कुछ डाउट्स है कि आपका सिलेक्शन होगा या फिर नहीं, इस नंबर पर मुझे कॉल कर सकते हो। ओके, फिर से बताऊँ, Response sheet कैंसिल नहीं होगा, जो भी होगा ग्रेस मार्क देखने को मिलेगा, नॉर्मलाइजेशन देखने को मिलेगा, लेकिन Response sheet में ऑब्जेक्शन रेज के लिए वो स्पेसिफिक डेट देगा, वहाँ पर आप ऑब्जेक्शन रेज करोगे, उसके बाद मार्क्स में जो भी ग्रेस मार्क जितना मिलना चाहिए वो मिलेगा आपको। मुझे आशा है ouat ug 2024 के रिलेटेड Response sheet में जो भी डाउट्स है सब कुछ क्लियर हो गया होगा। उसके बाद भी आपके दिमाग में एक भी परसेंट इतना भी डाउट्स है तो इसी नंबर पे मुझे कॉल करके डाउट पूछ सकते हो। आज इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, कीप स्माइलिंग।